Hello everyone hello everyone good morning kaise hai aap log? उम्मीद करती हूँ कि आप लोग बहुत अच्छे होंगे, बिल्कुल स्वस्थ होंगे। और कल है होलिका दहन तो होलिका के दिन कहते हैं कि जो होलिका की जो अग्नि जलती है, उसमें ही हम अपने अंदर की जो बुराइयाँ होती हैं, उसे हट मतलब उसके साथ ही अग्नि के साथ ही जला देते हैं उसे। और तो बस उसके बाद एक नए साल की शुरुआत होती है हमारे हिंदी, हमारा जो हिंदी का महीना होता है उस हिसाब से। तो बस कल से सब कुछ नया नया मतलब होली के बाद सब कुछ <laughs> नया नया रहेगा। फागुन चलता है तो उस मौसम में पूरी चारों तरफ़ पेड़ पौधों में सब हरी हरी पत्तियाँ देखने में बहुत सुंदर मतलब ये मौसम जो ये महीना होता है फागुन वाला, वो तो बहुत ही बढ़िया लगता है, बहुत ही अच्छा लगता है। तो बस आप सभी को कि होलिका दहन की ढेर सारी शुभकामनाएँ। और अभी बस सुबह का वक्त है, मैं यहाँ पर राजमा बना रही थी आज खाने में राजमा चावल और रोटी। तो बस उसके लिए मैंने यहाँ पर कढ़ाई रखी है और बस वही उसमें मैंने मिर्चा डाला, जीरा डाला, छौंक लगाया और उसके बाद जो उसमें प्याज, लहसुन का पेस्ट बना के डाल दिया है और और उसको भूनने के बाद मैंने टमाटर का पेस्ट बनाया था तो उसको भी डाल के अच्छे से भून लिया है और उसके बाद यहाँ मैं मसाले डाल रही हूँ कुछ। वही रेगुलर वाले मसाले, धनिया पाउडर और धन वो हल्दी और लाल मिर्च तो मैंने पहले ही डाल दी थी, तभी सिर्फ मैंने धनिया पाउडर डाला है। फिर सब कुछ भूनने के बाद अच्छे से जब मैं राजमा डाल दूँगी उसके बाद मैं लास्ट में थोड़ा सा गरम मसाला डालूँगी और अभी मैंने कसूरी मेथी डाल दी थी। तो बस इधर सब्जियाँ बनती रहेंगी और बगल में मैंने आटा भी ले लिया है तो उसको भी लगा लूँगी साथ साथ में, क्योंकि क्या है आजकल थोड़ा होली के टाइम है ना, काम ज़्यादा हो जा रहा है तो थोड़ा सा लेट हो जा रहा है। तो अभी भी मुझे लगा कम लगभग दस बज चुके हैं, तो इसलिए मैं फटाफट कर रही हूँ। साथ ही में उधर सब्जी भी बनती रहेगी, इधर आटा भी लगा लूँगी और बस उसके बाद रोटियाँ सिक जाएँगी। चावल मैंने पहले से ही बिन के रख लिया है तो बस उसे भी रख दूँगी यहाँ पे, तो चावल भी बन जाएगा, उसके बाद खाना तैयार हो जाएगा हमारा। तो यहाँ आटा भी लग चुका है, तो बस आटे को ढक के रख देती हूँ एक तरफ, तब तक थोड़ा सा आटा भी सेट हो जाएगा, तो फूल जाती है तो अच्छी रोटियाँ बन जाती हैं। और तब तक चेक कर लेते हैं मसाले। तो बस यहाँ मसाले भुन चुके हैं अच्छे से। तो अभी उसमें मैं डाल दे रही हूँ राजमा जो मैंने पहले से बॉयल करके रखा हुआ था। तो बस अब वो पाँच दस मिनट बस थोड़े से उबलेंगे, उसके बाद वो बन जाएँगे। मतलब बस थोड़ा सा ही मुझे मसाला सब भून मतलब मसाला पहले से अच्छे से भून लीजिए और राजमा हो गए चाहे चने हो गए उबले हुए रहते हैं पहले से, तो फिर बनाने में ज़्यादा टाइम नहीं लगता है। सिर्फ छौंक के सिर्फ पाँच दस मिनट ही आप उसको फिर से उसमें मसाले के जो ग्रेवी उसके साथ उबालना पड़ता है, बस वो तैयार हो जाते हैं। तो बस यहाँ मैं नमक भी डाल दे रही हूँ, नमक मैंने अभी नहीं डाला था। नमक में राजमा जो मैं उबाल ले उबालते समय थोड़ा सा मैंने उसमें डाल दिया था। और इसके बाद मैंने रोटी चाहे चावल बनाने क्लिप नहीं लिया था क्योंकि आज बहुत काम था, तो बस मैं फटाफट कर रही थी सब। तो बस रोटियाँ भी सेक ली, मैंने चावल भी बना लिया था और खाना भी हमारा हो चुका है सबका। और ये क्लिप दोपहर के बारह बजे की है। तो बस मैंने यहाँ पे जो आज गुजिया बनाना था हम लोगों को, तो उसके लिए बस तैयारी कर रही हूँ मैं यहाँ पर। तो सूजी मैंने पहले ही भून लिया है, जो खाना सबका हो गया था उसी वक्त मैंने सूजी को खाना खाने के बाद तुरंत भून लिया था, पर मैं मोबाइल <laughs> ऑन करना है, क्लिप कर लेना ही भूल गई थी। तो बस यहाँ मैं खोआ भून रही हूँ और खोआ मैंने घर पर नहीं बनाया था, खोआ मार्केट से लाई थी मैं। मतलब मैं क्या लाई थी, एक लोग हैं बगल में तो उनसे मैंने मंगवाया था खोआ, अच्छा खोआ लेते आते हैं। तो बस उनसे ही मंगवाया था खोआ। तो यहाँ पे थोड़ा सा मैं भून रही हूँ क्योंकि जो खोआ बाहर मार्केट से भी आता है तो उतने अच्छे से भुना हुआ नहीं रहता है। और अगर इसका ही आप बना दो गुजिया चाहे और भी कुछ तो जल्दी वो ख़राब हो जाता है। तो इसलिए खो के, खोए को अच्छे से बिल्कुल मतलब थोड़ा सा हल्का सा लाल करना पड़ता है ताकि कलर उसका बढ़िया सा गोल्डन सा आ जाए। तो उसकी आप कोई भी चीज़ बनाएँगे तो उसका स्वाद भी बढ़िया आएगा, वो जल्दी ख़राब भी नहीं होता है। तो बस उसको मैं भून रही हूँ यहाँ पर। और नीचे क्या था, सुबह से मैंने खाना बनाया, फिर उसके बाद सूजी भी भूनी, अभी खोआ भून रही थी, थोड़ा मेरे पैरों में दर्द हो गया था तो बस मैं स्लैब पे बैठ गई हूँ। बस भूनना ही, चलाते रहना है और कुछ करना नहीं था। मैं कहा चलो उस पर बैठ जाते हैं, आराम से बनता रहेगा। और यहाँ पर खोआ ही मेरा अच्छे से भुन चुका है, देखिए कलर कितना बढ़िया आ गया है। पहले जब मार्केट से आया था तो बिल्कुल वाइट था और अभी देखिए कलर कितना अच्छा है। इसके आप चाहे पेड़े बना लीजिए या मतलब गुजिया तो बनना ही है, और भी कुछ जैसे मिठाई वगैरह बर्फ़ी जमाए तो अच्छा लगता है, स्वाद इसका बहुत बढ़िया लगता है अगर आप अच्छे से इसको भून लेते हैं तो। ऐसे गुजिया भी बहुत बढ़िया बनती है। तो बस खोआ तो भुन चुका है अच्छे से, अब इसे खाली कर लेती हूँ क्योंकि लोहे कढ़ाई मैंने भुना था ना, तो लोहे कढ़ाई में आप कुछ कोई भी चीज़ बनाइए और उसके बाद अगर आप उसमें छोड़ दीजिए ना तो उसमें एक अलग सी स्मेल आ जाती है, फिर वो मतलब अच्छा नहीं लगता है। तो इसलिए लोहे कढ़ाई में जब भी कुछ मैं बनाती हूँ, चाहे कोई भी अगर बनाता है तो उसे तुरंत मतलब दूसरे बर्तन में उसे खाली निकाल लिया जाता है ताकि उसमें मतलब अलग सा एक मतलब ये कि लोहे कढ़ाई में आप कढ़ाई में कुछ बनाए तो एक तो उसमें फ़ायदा तो रहता है, उस खाने में अलग से आयरन होता है, मतलब फ़ायदा तो करता है बॉडी के लिए वो, लेकिन उसे तुरंत निकाल लेना अच्छा रहता है, वरना वो ख़राब हो जाता है फिर। तो खोआ तो मैंने अच्छे से भून लिया था और उसको थोड़ी देर के लिए मैंने छोड़ दिया ठंडा होने के लिए भी, क्योंकि खोआ बहुत गर्म होता है, हाथ जल जाता है अगर आप तुरंत उसे मतलब टच करो तो। तो बस थोड़ी देर के लिए मैंने छोड़ दिया था ठंडा होने के लिए और तब तक मैंने नारियल जो थोड़ा सा कट करके रखा था उसमें डालने के लिए नारियल, किशमिश और चिरौंजी, इन तीनों को भी मैंने थोड़ा थोड़ा सा फ्राई कर लिया था। क्योंकि फ्राई करके डालिए आप ड्राई फ्रूट्स को वगैरह को ना तो फिर उसमें जल्दी से वो ख़राब नहीं होते, वरना फिर ना वो जैसे भुकड़ी टाइप के पकड़ लेते हैं किसी भी चीज़ों में तो फिर वो ख़राब हो जाते हैं, तुरंत जाले जाले से होने लगते हैं। तो इसलिए जो चीज़ें आप थोड़ा सा टाइम के लिए बना रहे हो, जो चीज़ें आपको दस पंद्रह दिन चलेंगी तो उन चीज़ों को अच्छे से थोड़ा सा भुनना ज़रूरी रहता है ताकि वो ख़राब ना हो। तो यहाँ पे वही चिरौंजी, नारियल और किशमिश को भी मैंने हल्का हल्का सा भून लिया था। फिर उसके बाद मैं इसमें डाल रही हूँ और बस डालने के बाद जो खोआ तो पहले उससे अच्छे से मैं मैश कर लूँगी, क्योंकि वो क्या है भूनने के बाद क्या होता है ना, वो पूरा जम गया था अच्छे से। तो पहले यहाँ पे मैं खोए को जो बड़ा सा जो मैंने स्पून लिया था उससे पहले एक तरह से कर ले रही हूँ ताकि वो अच्छे से मतलब एक सा हो जाए, ऐसे गांठे से उसमें ना बने रहें। उसके बाद उसमें मैंने ड्राई फ्रूट तो मैंने डाल दिया था पहले ही, जो भी ड्राई फ्रूट्स मैंने ज़्यादा कुछ नहीं डाला था, सिर्फ वही नारियल, चिरौंजी और क्या था, <laughs> किसमिस, बस यही डाला था और कुछ इसमें नहीं डाला था। और यहाँ मैंने डेढ़ किलो खोआ लिया था और सूजी मैंने 500 ग्राम तक सूजी मैंने भुनी थी, पर सिर्फ 400 ग्राम मैंने डाला था, ज़्यादा नहीं, क्योंकि खोआ ज़्यादा रहता है ना तो ही टेस्ट अच्छा आता है। ज़्यादा सूजी सूजी कर दो तो टेस्ट उसका अच्छा नहीं आता है। तो पहले मैंने थोड़ा थोड़ा डाल के मैंने देख लिया था, तो 100 ग्राम तक सूजी बची रह गई थी। और यहाँ बस चीनी को भी मैंने पाउडर बना लिया था अच्छे से, ताकि अच्छे से उसमें मिल जाए। बस इन सभी चीज़ों को अच्छे से में डालते हुए बढ़िया से मिला के पहले जो भी गुजिया का मसाला उसे तैयार कर ले रही हूँ, ताकि सब तैयार रहेगा ना तो फिर जैसे ये खाली होंगे, क्योंकि इनके भी कॉल वगैरह चल रही है और साथ में बनाना, क्योंकि मना कर रहे हैं अकेले बनाने से। और गुजिया वगैरह में होता है तो दो तो लोग रहते हैं ना, ज़्यादा कम से कम दो लोग तो चाहिए, ताकि एक लोग अगर जो उसकी रोटी है वो बेल दें और फिर उसके बाद एक लोग उसे काट सके मशीन में डालकर। तो दो लोगों की ज़रूरत तो पड़ ही जाती है गुजिया में। अगर थोड़ा बहुत बनाना है, सिर्फ दस बारह बनाना है तो ठीक है, आप अकेले बना लो, चाहे बीस भी हों तो बन जाते हैं। पर अगर ज़्यादा बनाने हैं लगभग अस्सी सौ, तो फिर दो लोग तो कम से कम चाहिए ही रहते हैं। तो यहाँ तैयारियाँ तो मैंने सारी करके रख दी हैं गुजिया की। हाँ, आटा उसका बाद में लगेगा, अभी आटा नहीं लगाऊँगी क्योंकि अभी कंफर्म ही नहीं है कि बनेगा अभी कि बाद में बनेगा, तो इसलिए मैंने आटा नहीं लगाया था। बस यहाँ आ गई थी कृषु को, अभी को, सॉरी <laughs> कृषु को नहीं, अभी को उठाने के लिए, क्योंकि अभी आज सो गया था दोपहर में। और उसका क्या है कि एक तो वो सोता नहीं, आप कितना भी उसे बोलते रहे जल्दी सोएगा नहीं वो। जब कृषु जब स्कूल जाता था दोपहर में ना, तो उसके बाद ये अभी सो जाता था, क्योंकि अकेले रहते थे हम लोग तो उसे मैं लेके लेटते थे तुरंत सो जाता था। पर अभी जब कृषु घर में रहता है तो फिर ये बिल्कुल नहीं सोता है, खेलने चक्कर में दोनों रह जाते हैं तो बिल्कुल भी सोते नहीं हैं। और इनका फ्रेंड आ गया इनको बुलाने के लिए खेलने के लिए, तो बस मैं वही उठा रही थी, चलो खाना खा लो, उसके बाद चले जाना खेलने के लिए। और यहाँ पर अभी को उठा भी दिया है मैंने, उसको खाना भी दे दिया, वो खा भी चुका है वो, क्योंकि जब वो नींद में रहता है ना थोड़ा उसके साथ टाइम बताना पड़ता है तब वो खाता है, चाहे और भी कुछ करना है तो थोड़ा उसके साथ बैठना पड़ जाता है, वैसे वो नहीं करता है। तो बस खाना खा लिया, वो चला गया है खेलने के लिए। और अभी यहाँ मैं फिर से किचन में आ गई हूँ। त्यौहार का टाइम रहता है तो पूरा दिन किचन में ही बीतता है। तो यहाँ भी मैं सरसों भून रही हूँ। कल होलिका दहन है ना, तो होलिका दहन के दिन हमारे यहाँ परिवार के जितने मेंबर हैं सबको जो सरसों का बुकवा बनता है, भूनने के बाद उसे बारीक पीस कर हल्दी मिला के उसका बुकवा बनाया जाता है, तो वही सबको लगाया जाता है। फिर जो उसके लगाने के बाद जो उससे मैल निकलता है उसको जो होलिका दहन होती है तो उसमें डाल दिया जाता है। तो हमारे यहाँ ये मतलब हमेशा ही होता है, बचपन से मैं देखती आ रही हूँ, मैं के ससुराल दोनों जगह ये होता है, होता आ रहा है। तो बस कल संडे है तो हम संडे को और ट्यूसडे को सरसों नहीं भुना जाता है, हमारे यहाँ तो नहीं भुना जाता है। बाकी अब आपके यहाँ क्या है आप बताइएगा, और बुकवा आपके यहाँ लगता है कि नहीं लगता है ये भी कमेंट करके बताइएगा। तो बस उसको मैं आज ही भून रही हूँ क्योंकि आज सैटरडे है, कल संडे हो जाएगा तो नहीं भूनना है, तो इसलिए मैं भून के आज रख ले रही हूँ। पीसने वाला काम तो कल भी हो जाएगा। और कृषु यहाँ बगल में खड़ा है, वो चाय बना रहा है अपने पापा के लिए।
चाय वो बहुत अच्छी बनाता है, इसलिए जब भी ये आते हैं तो चाय <laughs> उनको उसी के हाथ की चाहिए चाहिए रहती है। वैसे तो मैं बना देती हूँ, पर जब भी अगर मैं, अगर या तो बैठी भी रहती हूँ, चाहे कोई अगर काम में व्यस्त है तो उसी से वो बोलते हैं चाय बनाने के लिए। तो बस अभी वो अपना काम कर रहे हैं तो उससे बोला उन्होंने चाय बनाने के लिए तो वो उनके लिए चाय बना रहा है और एक कप ही बन रहा है क्योंकि मुझे पीना नहीं है तो बस एक कप ही वो चाय बना रहा है और यहाँ सरसों मेरा भुन चुका है। तो बस उसे किसी बर्तन में निकाल के रख देती हूँ सरसों को, ताकि वो ठंडा हो जाएगा और मतलब बुकवा बनाने वाला काम तो कल ही होगा, होलिका वाले दिन ही। बस आज मैंने भून लिया है उसको। और यहाँ बन चुकी है कृषि की चाय भी तो वो बस छाने के लिए छन्नी ढूंढ रहा था। और यहाँ मैं आ चुकी हूँ छत पे। शाम हो गई, शाम के छः बज रहे हैं। तो क्या हुआ था गुजिया तो मैं, मैंने सब तैयारी तो उसकी कर दी है, पर देखती हूँ कब बनता है कब नहीं, क्योंकि इनको बिल्कुल टाइम ही नहीं मिल पाया। तो मैं अभी छत पे आ गई थी गमले सब सही करने के लिए तो बस <laughs> उसके लिए पीछे पीछे आ गए कि क्यों अकेले कर रही है तो बस वही दस मिनट का टाइम लेके आ गए थे ऊपर, वरना टाइम बिल्कुल नहीं। अभी ये अपना कॉल ही इनकी चल रही है साथ में ही। और क्या था कि गमले में हटा रहे थे ना कि जो जाली लगा लगी थी ओपन के ऊपर, उस पर सारे गमले अभी तक रखे हुए थे। जब मैं पानी डालती तो सारा पानी नीचे भी आता था, क्योंकि गमले में पानी डालो तो नीचे निकलता ही है। और जब उस पर जब फव्वारे की तरह आप उसकी पत्तियों में डालो तो सारा पानी नीचे आता नीचे जो भी कपड़े वगैरह चाहे वहाँ हम नीचे मैंने वहीं पर अपनी वॉशिंग मशीन रखी है तो सारा पानी उस पर पड़ता था। तो इसलिए वो ज़रूरी था हटाना। और थोड़ा सा क्या था कि गमलों से ही पूरा वो जो ओपन का हिस्सा था पूरा भर गया था तो ना हवा आती ना धूप आती थी, पूरा एकदम पैक हुआ था। गमले पूरे भर के रखे हुए थे उसके ऊपर। जब ये छत बनवाया था मैंने तो ही उसके ऊपर रख दिया था तो अभी तक सेट नहीं हुए थे गमले सारे। तो बस वही मैं हटा रही हूँ। लेकिन किनारे किनारे रख दूँगी, दीवार के किनारे जो बाउंड्री लगी है उनके किनारे किनारे तो कम से कम जाली खाली हो जाएगी तो थोड़ा सा हवा का हो जाएगा, धूप आएगी, हवा आएगी। और पानी का भी हो जाएगा तो पानी मैं डालूँगी तो फिर नीचे नहीं निकलेगा पानी। तो बस इसीलिए यहाँ पर ये सब गमले में हम लोग हटा रहे हैं। तो गमले क्या होते हैं, ज़्यादा है ना तो थोड़ा सा भारी भी हो जाते हैं। तो बस साथ ही में सब यहाँ मिल के ही कर रहे हैं दोनों लोग। तो मैं आई तो अकेले ही थी करने के लिए। कृषु आया था तो फिर कृषु भाग गया खेलने, वो बाहर फुटबॉल बच्चे खेल रहे थे कुछ लड़के, तो उनके साथ चला गया खेलने के लिए। तो मैं अकेले ही कर रही थी यहाँ पर, तब तक कि चले आएँगे, चलो अच्छा करवा देता हूँ, उसके बाद फिर अपना काम करूँगा। और और इस ब्लॉग का भी मैं यहीं पे एंड कर रही हूँ, क्योंकि गुजिया हम लोगों ने रात में बनाई थी, हम लोग को बारह बज गया था गुजिया बनाने में। तो मैं वो क्लिप मैं दूसरे मतलब दूसरे व्लॉग में डाल दूँगी, क्योंकि क्या हुआ था कि ये व्लॉग भी काफ़ी लंबा हो रहा है और मैं पूरी कोशिश करती हूँ व्लॉग ज़्यादा लंबा ना करूँ। तो बस यहीं पे एंड करूँगी। उम्मीद करती हूँ कि आज का व्लॉग आप लोगों को पसंद आया होगा, और पसंद आया होगा तो प्लीज़ लाइक शेयर करिएगा, और अगर न्यू है चैनल पर तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिएगा।